हलो आपरिवान वेलकम टू माय चैनल तो आज हम लोग सॉल्फ करेंगे ब्रेंटीजर के कोसिंस को और इसके पहले के जो वक्सिट है उसका वीडियो लिंक आपको मिल जागा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आतों फिर आप आई बटनों क्लिक किजी यहां से भी आपको वीडि अगर हम इसको रैसनल लंबर में एक्सप्रेस करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा आंसर वो बताना है तो बहुत ही सिंपल है देखिए हम लोग कैसे करेंगे यह फर्स्ट नंबर पे हमारे पास है 0.225 हम यहां पे क्या करते हैं यह डेसिमल को हम हटा लेते हैं तो डेसिमल क के डेसिमल अभी नहीं पूट करते हैं जो डेसिमल के राइट साइट कितने तो थरी डेसिमल को यहां पे 1000 से डिवैड कर लेना है तो यह हमारा रैसनल नंबर बन चुका है चुकि हम इसको सिंपलेस्ट फोर्म में कर लेते हैं तो देखिए क्या अंसर आएगा तो आप 5 से डिवैड होगा तो 20 यहां पर देखिए 200 आ जाएगा हमारा और फिर से यह 5 से डिवैड होगा तो यह होता है 545 और यह होता है फोर्जा 20 और 10 तो हमारा अंसर क्या जाता है 9 upon 40 तो 9 upon 40 जहां भी option में होगा हम उसको क्या करेंगे टिक कर लेंगे और यह हमारा 3rd नंबर प है रैसनल नंबर पी अपन क्यू कैन वी एक्सप्रेस्ट एज और टर्मिनेटिंग डेसिमल कोई भी रैसनल नंबर है पी अपन क्यू उसको हम टर्मिनेटिंग डेसिमल के रूप में रिपरजेंट कर सकते हैं इफ क्यू हैज नो क्यू हैज नो प्राइम फेक्टर अधर प्राइम फ्राइम होगा उसमें से क्या नहीं होना चाहिए कहता है और देंट तो अधर दैन टू एन फाइब वोके तू और फाइब के अलावे कुछ और भी अगर प्राइम फ्राइम फ्राइब्स में आ गया नंबर तो वह हमारा टर्मिनेटिंग डेसिमन नहीं होगा इसके बारे में हमने बात कर लिया है पिछले वर्क सीट में ओके तो यहां पर हमारा करेक्टर अनसर क्या होगा टू एंड फाइब आगे आईए सी नमर पर देखिए सी नमर पर कहा गया है मैनस सेवेन हाल एट अपॉन हंडेड एक्सप्रेस्ट एज अर डेसिमल नमबर इस अगर हम इसको डेसिमल नमबर में एक्सप्रेस करते हैं तो क्या होता है तो बहुत ही Mixed Number कहलाता है और Mixed Number को हम लोग क्या करते हैं इंप्रोपर में चेंज करते हैं तो इसके लिए आपको 7 से 100 को Multiply करना पड़ेगा तो यह आपको मिलेगा 700 और फिर इसमें आपको 8 रहेगा ही रहेगा और देखिए आप क्या करेंगे चुकि यहां पर टूजी रोज है न तो आप राइट साट से टूड़ीट के बाद पॉइंट लगा दीजिए तो यह आपका क्या हो जाता है यहां पर आपका पॉइंट आ जाएगा तो यह हमारा आंसर माइनस 7.08 आईए हम लोग बात करेंगे डी नंबर तो डी नंबर पे आप देखिए यह है 4.01325 इसके उपर बार लगा हुआ है इस इक्वल टू तो बार किसके उपर है तो आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह टू और फाइब के उपर में बार लगा हुआ है तो यहां प प्रेखेंगे और फॉर्ट फॉर्ट जीरो वन थी टू फाइब यह तो 555 हो रहा है तो यह option कैंसल हो गया यहां पर देखिए कि यह आपका कैंसल हो जागा क्यों चूकि यहां पर यहां पर 1 325 वांधी टू सारे नंबर रिपीट हो रहे हैं यहां पर 2525 तो आ रहा है ठीक ह 4.0 130 132 यह आपका डिस्टब है कोगे यह आपका केवल आपको 25 रिपीट होना चाहिए था तो यहां पर फर्स्ट नमबर हमारा करेक्ट हो रहा है यह आगे हमारे पास इनमबर है कहता है तो हम लोग पहले नौट कर लेते हैं और डिवैट करके देखते कि क्या हमारा अंसर आता है तो यह हमारे पास है 0.0639 और हम इसको डिवैट करेंगे किसे 0.213 से डिवैट करेंगे के लिए तो आईए हम अभी क्या करेंगे देखिए हम डेसिमल पॉइंट को डेसिमल जो है उस और देखिए यह जो हमारा डेसिमल के बाद 3 डिवैट से तो हम नुमनेटर में 1000 पूट करेंगे और यह जो हमारा नुमनेटर है इसमें डेसिमल के बाद 12345 डिवैट से तो हम डेसिमल में यहां पे क्या पूट कर लेंगे वन लैक पूट कर लेंगे ओके यह हमने कर लिया अ और यहां पे आप देखीए यह आपका cancel हो जाएगा three times में cancel हो जाएगा तो आपका यहां पर क्या आता है यहां पर आ गया three upon one hundred अब इसको आप decimal बेखे जाएंगे तो decimal में लेके जाएंगे तो पहले तो आप थिरी पूट करेंगे और इद्र आप 00 रख लेंगे यहां पर कितने zero है डेसिमल डेमेंटर में two zero और hundred है तो आपको राइट सायड से two digit के बाद decimal रख देना है तो one two यहां पर आपका क्या हो गया decimal हो गया तो हमारा answer क्या आता है 0.03 आई यह हम tick कर लेते हैं 0.03 कहां पर है तो यह देखिए हमारे पास है 0.03 third number answer हमारा हो जाता है अब जो हमारे पास B number का पहला है कहता है without actual division आपको divide नहीं करना है determine if this is terminating or non-terminating decimal number कैसा है तो हमारे पास है 28 upon 250 clear हम क्या करेंगे ना जो हमारे पास denominator है denominator का हम prime factorization करेंगे अगर यह 2 और 5 के वल आता है तो terminating होगा और 2 और 5 के अलावे कुछ और भी आ गया तो हमारा non-terminating हो जाएगा तो आएए हम यहाँ पर prime factorization कर लेते हैं यह हमारे पास है 250 हम देखिए यहाँ से 2 से divide करते हैं तो हमको यह क्या मिलता है 125 अब यह 125 हमारा 5 से ही divide होगा तो हम क्या करेंगे 5 से divided करेंगी तो यहाँ पे हमको 25 मिलता है 5 से फिर divide करेंगे 5 मिलेगा और यहाँ पे 5 से divide के हम 1 तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे prime factorization of 250 यह हमको क्या मिलता है देखिए 250 में हमरा आ गया 2 into 5 into 5 into 5 तो केवल 2 आ रहा है और 5 आ रहा है इसके अलावे और भी कुछ नहीं आ रहा है इसका मतलब यह हमारा क्या हो जागा न टर्मिनेटिंग हो जाएगा तो हम यहाँ पे simply note कर लेते हैं prime factorization of 250 has only 2 and 5 so it has terminating decimal और इसलिए यह कैसा होगा terminating decimal होगा अब आईए इसको हम convert करेंगे decimal में minus 113 upon 7 तो decimal में convert करने के लिए हम लोगों को divide करना पड़ेगा तो हमारे पास है 113 ओके चलिए हमने ले लिया अब इसको हम 7 से divide करेंगे तो 7 से divide करेंगे तो आप देखिएगा कि क्या-क्या यहाँ पे हमको मिलता जाएगा तो पहले तो हम 1 से divide करेंगे तो यहाँ पे हमको 7 मिलेगा minus करेंगे यहाँ पे 4 मिल जाता है अब देखिएगा हमारे पास क्या होता है यहाँ से हम 3 को नीचे ले लेंगे तो यह 43 आगिया अब देखिए 7 को हम कितना times पड़ेंगे 6 times तो यह हमको क्या मिलता है 42 मिलता है माइनस कर लेते हैं तो यहां को 1 मिल जाएगा अब हमारा डिविजन नहीं जाएगा डेसिमल लेके जाना है तो हमको डेसिमल पॉइंट रखना पड़ेगा डेसिमल पॉइंट रखते हैं तो हमको क्या मिलता है यहां पे 1-0 मिल जाता है 20-8 मिलेगा--------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------- तो यह हमको क्या देता है यहां पर मैनस करने पर फोर देता है फिर से हम जिरो पूट कर सकते हैं अब यह हमारा फाइप टाइमस में चलेगा तो फाइप टाइमस में क्या आता है थर्टी फाइप आता है ओके मैनस करने पर क्या आ गया मैनस करने पर फाइप आ गया फिर से हम जिरो ले सकते हैं तो हमको क्या मिलगी यहां पे 50 अब यह हमारा 7 टाइमस में चलेगा तो आईए आप 7 से लगाते हैं तो 49 और मैनस किये तो 1 अब देखिए हमारा यह फिर से repetition शुरू हो गया है यह 10 आ गया और यहां पर भी हमको 10 मिला हुआ था ठीक है तो यह repeat होगा तो 10 आया तो हम फिर 1 से लगाएंगे तो आप देखिए हमको यहां पर 7 मिलेगा फिर मैनस किये तो क्या मिला हमको 3 देखिए फिर से हमारा यह 30 आ गया ओके यहां से repeat होने शुरू हो तो आप देखिए क्या repeat हो रहा है यह आपका repeat हो रहा है 7 के बाद यह repetition शुरू कर दिया तो हम क्या करेंगे यहां पर dot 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 लगा देते हैं और यहां पर हमारा decimal representation आ जाता है यह हमारा क्या minus 113 upon 7 equal to हम लिखेंगे 16.142857 चलता रहेगा अब जो हमारा repeat हो रहा है न हम उस पर क्या करते हैं रेकरिंग लगा देते हैं तो यह हमारा 142857 यह हमारा बार बार आ रहा है तो हम इस पर क्या करेंगे रेकरिंग लगा देंगे इसको हम बार भी बोलते हैं और यह बता रहा है कि यह सारे डिजिट्स जो हैं वो बार बार आपके repeat होते जाएंगे यह कैसा होगी है यह non-terminating decimal representation हमारा आ जाता है next question number c हमारे पास है what should be subtracted from this to get this तो इसको हम बड़े ही easily solve कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर note करेंगे हम लोग यहाँ लिखते हैं the required number is x मान के चलते हैं कि वो number x है जिसको हम subtract कर लेते हैं इस number से तो हमको क्या मिल जाता है यह नंबर हमको मिल जाता है तो हम यहाँ पर लिखेंगे therefore हमारे पास है minus में 15.834 और इसमें हम subtract कर लिए x तो हमको क्या मिल गया हमको मिल गया 3.476 मिल गया अब देखिए हम यहाँ पी ट्रांस्पोजिशन का काम करेंगे आनिकी यह जो नंबर है इसको हम राइट चैट लेके जाएगे तो हमारा मैनस एक तो अभी रहेगा हमारे पास से 3.476 और यह number को हम right side लेके जाएंगे तो यह हमारा अभी यहाँ पे plus पे है minus में right side जाके यह हमारा plus में हो जाएगा जब भी minus में कोई number रहेगा आप transposition करेंगे sign change हो जाएगा तो यह plus में हो जाएगा आने के 15.834 हमारा होने वाला है आप देखिए हम क्या करेंगे एक number हमारा दोनों plus में हम दोनों को क्या करेंगे add करेंगे तो add करने के लिए हम लोग column method का यूज करते हैं mistake होने का chance बहुत कम होता है यह देखिए हमने यहाँ पे column method में not कर लिया है column method में आप ध्यान रखेंगे decimal point के सामने decimal आपको रखना है और जो digits है वो उसको उसके place पे रख देना है आप add कर लिजिए तो 4 plus 6 आपको 10 मिल गया यहां से आपका carry हो जाता है 1 1 और यह देखिए 10 और फिर आपका 1 यहाँ पे carry हुआ है क्या हुआ 11 फिर आपका 1 carry हो गया 8 4 12 और 1 carry हुआ था क्या हो गया आपका 13 फिर आपका 1 carry हो गया तो देखिए यह 5 और 3 8 plus 1 क्या हो गया 9 9 आप नोट किजी कुछ भी carry नहीं हुआ है 1 तो क्या आ गया 19.3 1 0 तो यह हमारा हो गया 19.3 1 0 तो 0 को last में है तो उसको आप neglect कर सकते हैं तो यह तो हमारा आ गया minus x का value यह जो sign है minus sign इसको हम right side लेके जाते हैं तो x हमारा क्या हो जाता है minus में हो जाता है 19.31 यह धियान रखिएगा कि यह जो हमारा minus में x था इसको हमने minus sign को क्या किया है right side लेके चला गया है ओके तो यह हमारा क्या हुआ माइनस में आगया answer और यह हमारा हो जाता है final answer किलिए तो question number D बहुत ही simple है यहाँ पर हमको यह जो दिया हुआ है decimal में इसको हमको लेके जाना है rational number में और standard form में लेके जाना है तो हमारे पास है यह 4.82 हम यहाँ पर equal to देंगे और यह अभी हम decimal को नहीं लिखेंगे okay तो क्या होगा 482 अब decimal के बाद कितने digits है तो हम यहाँ पर divide करेंगे कितना hundred से divide करेंगे चलिए हम divide कर लेते हैं और divide करने के बाद यह बोला है ना finde form में लेकर जाने के लिए standard form का मतला होता है Simmons form में तो आइए हम divide करेंगे तो तू से तो realities होई रहा है तो तो से divide किजिए appliance मिल घ्रया और यहां पर क्या मिल जाता है two four one मिल जाता है तो आप देखिए आपका यह आजाता है 241 और यहाँ पे आपका 50 तो 50 आपका 2 से डिवाइड होगा 50 आपका 5 से डिवाइड होगा 50 आपका 10 से डिवाइड हो जाएगा लेकिन यह जो आपका नमबर है यह 2 से डिवाइड नहीं होगा तो इसका मतलब यह हुआ कि यह आपका simplest form में आ चुका है तो यही आपका क्या हो गया answer हो गया ओके नेक्स्ट कोर्शन नमर यह हमारे पास है और यहाँ पे हम लोग को 0.4 से चलिए आप यह decimal को हम हटा देते हैं तो decimal को अगर हम हटाते हैं तो हमारे पास क्या आता है यह हमारा आ जाता है 16 और यह 0, 1, 6 तो रहेगा और यह हमारा 4 यहाँ पे decimal के बाद 1 डिजिट है तो आप numerator में 10 से multiply करेंगी और यहाँ पे decimal के बाद 3 डिजिट से तो आप यहाँ पे 1000 से multiply करेंगी अब आप divide किजिए तो यह 0 से 10 cancel हो जाएगा और यह 4 से आपका यह cancel हो जाएगा 4, 4 जा 16 यह आपका आगे 0 है तो यहाँ पे आपको 0 मिलेगा फिर आपका 1 डिजिट आया फिर नहीं divide होगा तो फिर आप 0 लेंगे और इसके बाद 16 आता है तो 16 आपका यहाँ पे क्या answer आए से divide कर रहे हैं तो आपका क्या हो जागा ना यह 2 डिजिट के बाद decimal आ जाएगा तो यह decimal आपका यहाँ पे आ जाता है और यह क्या हो गया आपका answer अगर आप नहीं समझ पाए तो फिर से आप यहाँ देखे divide हम लोग कर लेते हैं यह हमारे पास क्या है ना 16 016 और divide करेंगे से फोर से divide करेंगे तो फोर फोर जा क्या हो गया 16 चलिए यहाँ पे cancel आउट यह आपका जीरो आ गया नीचे ओके अभी आपका डिवैट जा रहा है नहीं जा रहा है तो आप क्या करेंगे एक जीरो पूट करेंगे तभी आपका दूसरा डिजिट नीचे आएगा अभी तो आपका यहाँ पे क्या आता अंसर जीरो रिमेंडर जीरो आ गया तो इस तरह से हम लोग divide करते हैं और यह divide करने के बाद हमारा क्या आया 4004 100 से डिवैट करें तो टूट के बाद राइट साट से decimal पूट कर देंगे हमारा answer हो जाएगा तो हम लोग यहाँ पे complete कर लिए question number 1 के सारे कोस्टन को, so I hope this video lesson is helpful for you, so like this video and share with others and do some comments, also do subscribe my youtube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos, thanks for watching, have a glorious day, ahit.